जशन का समय आ गया है और तियोहारों के इस मोसम में टेश्वों का आपनी लेकर आया है नवरात्री सेल जी हाँ इस 14, 15 और 16 अक्टूबर को आपको मिलेंगे शांदार ओफर्स और डिसकाउंट सभी सुपर कोचिंग पर तो अगर आप इन एक्जाम्स की तयारी कर रहे हैं तो अभी जाएए और इस शांदार ओफर्स का लाव ठाईए अगर हम उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन की बात करें तो कुछ दिन पहले अभी एक दू दिन पहले आपको एक शॉर्ट नोटिस मिला हुआ था के उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से एक हजार प्लस वेकेंसी जारी करनी वाले हैं जो कि हम बात करते हैं हमारे यहाँ पर करुष्ट अभिएंट्या की वेकेंसी निकल के आने वाली है जूनिए एंजिनि एर की वेकेंसी होने वाली है कितनी वेकिंसी किस department में सर क्या ये फर्मानेंट है या टेंप्रेड है तो ऐसे कई सारे questions हमारे जो बच्चों के मन में आ रहा है वो सारे इस एक वीडियो में यहाँ पर clear होने वाले हैं क्योंकि detailed notifications यहाँ पर release कर दिया गया है उसके वारे में हम यहाँ पर discussion करने वाले हैं और जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि इस सारी अपडेट आपको यहाँ पर one by one मिलने वाली है तो अगर हम पुप्लिक सर्विस कमिशन की recruitment notification की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर advertisement के अंदर आपको क्या लिखा हुआ है सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ पर कि जो विग्यापन की विग्यापन प्रिकाशन की तिथी है वो आपका कितना है 14 12 अक्तूबर होने वाला है और online आवेदन करने की जो अंतिम तिथी है वो आपका तीन नवंबर मिलने वाला है रात्री ग्यारा बचकर उन्सेट मिनट पे और यह 2023 का अगर आपका कोई एरर हो जाता है कोई गलती हो जाती है तो गलती के लिए आप अपना एडिट कर सकते हैं और एडिट करने का जो डेट है वो दस से ले करके 19 नवंबर के बीच में होगा मध्य रात्री तक अगर आपके रात्री के 12 बज़े तक निकल करके आएगा अगर अ ऑनलाइन पत्र अगर हम भरते हैं तो उसमें कंडिशन में जितनी भी इलेजिबिल्टी कंडिशन है वो 3 नवंबर 2023 तक ही इस डेट को आपकी पूरी हो जानी चाहिए मतलब जो विग्यापन की अगर हमत्या फॉर्म फिलिंग की लास डेट है उस डेट तक आपकी सारी जो तो आपका मरकशीट में जो डेट ढर इस डिया गये माखशी इशु होने का राइनिख से आपको यहां पर माना जाएगा मतलब आपकी भली बाती यहां पर निरिक्षण करने तो वह सारी चीज़ें निकल करके आएगा और अगर हम बात करते हैं यहां पर कि आउनलाइन आवेदन पत्र स्विकार किया जाने के निधार अंतिम जिती समय के पूरू तक आवेदन में पत्र में तुर्टी होने पर अभ्यारती अपन पॉसिवल है उन चीजों के लिए तो संसोजन भी आप वहाँ पर कर सकते हैं ठीक है नहीं नमबात करते हैं एडिट और करेक्शन की बात करेंगे तो दस दिन का हमें टाइम दिया गया है ठीक है नेक्स में बात करता हूं यहां पर जो यहां पर रिजर्विशन डिएट रि वेकंसी का यहां पर पूरा का पूरा विवरन आपको दे दिया गया मत्तल्ब क्लारिफिकेशन दे गया है किस अगर हम बात करते हैं किस पोस्त के लिए जो रिजर्विशन होगा वो किस तरीके से सीचों का आवंटन किया गया है ठीक है नेक्स्ट में बात करूंगा यहां जो भी आपकी अहां पर होगा थिके तो अगर बात करते है जो वह भी आपके son k exports करने के बाद अपने पास रख लेंगे और ऑcountry Kishana करता है क्योंकि July आपका डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय वह कॉपी भी आपको वहाँ पर ले जाना है तो कई बच्चे ऐसा नहीं करते हैं बात में फिर बोलते हैं कि यार सर यह नहीं मिल रहा है तो भाईया जब भी फॉर्म फिलिप करो उसकी हार्ड कॉपी जरूर रखना एक सॉ हमात के अंतिमचेन होगा उसमें दोग्लेंगा अभ्यार्थी को बलाए जाएगा उनका डॉक्युमेंट वेरिफिकेशन होगा ऑफ्टर डेट डॉक्यहां पर वैंडी रिफिकेशन के बाद पाइनल मेरिट लेस्ट यहाँ बन करके आएगी कि किस तरीके से निकल करके आगर हमको है कोई आयुकदारह नहीं तरह नहीं आपको भी जाएंगा ठीक हैसे नेक्सथ मात करूं चाहिके यहां पड़िय। जो भी सर्हों यहां बात करेंचे हैं यहां पर आपके सीरेल एक हजार के बीच्पे बाद करते हैं करते हैं राएट को मिलने वाला है तो इसमें अगर में डिप्लोमा किया जाना चाहिए बोल दिया है उत्तरप्रदेश और उत्तरखेंट के ही यहां पर बात की जा रही है ठीक है अगर हम अधिमानी अहिरता जो निकल के आई है वो प्रादेशिक सेना में दो वर्स की नियुनतम अविदी दक सेवा की हो वी प्रवाण पत हो या पर 187 प्लस 5 पोस्त निकल करके आ रही है ठीक है अगर हम देखें तो दूसरा हमारे जो निकल के आता सिजाई विभाग में जिसमें हमारे सिविल की और हमारे के यांत्रिक की खेवल पोस्त है मतलब मैकेनिकल की पोस्त है यहां पर 75 औ 63 और रिजर्वेशन बाइस यहां दे प्रमा अथवा अखिल वार्तिय प्रावेदिक शिक्षा प्रिशा द्वारा फ्रिदात सिविल अभियंत्रण में प्रास्टी प्रिमाड पता आपको देना चाहिए ठीक है और हम बात करें बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो हमारे अधिमानी एहरता सेम एस प्रीवियस है ठी ऐक pagra akt करिक शिविल अभियंत्रण में टीन वर्स इप्लोवां यहां पर निकल करके आया रही है लहां बात करेंगे तो यहां पर वी तो अगर मैकेनिकल और हम बात करतें किसके लिए मेकेनिकल के लिए देखें, और हम बात करते हैं कृषी, ओ यानि अग्रिकल्चर वालो के लिए भी यहाँ पर वैकंसी's है, तो वो भी यहाँ पर देखने को आपको मिल रही है, ठीक है, तो हम बात करेंगे यहाँ यहाँ पर एंजी टेक्निकल इंस्टूट या राज सरकार द्वारा मानेता प्राथ किसी अनसानेता या राज किये प्रावेदिक सिक्षा परिशद द्वारा दिया गया सिबिल एंजिरिंग में डिप्लोमा तो यहां पर इस तरीके के इलिजबिल्टी डिपाइंड की गई है अलग-अलग डिपार्टमेंट के एकॉर्डिंग ठीक है पेजल एवं शॉक्षता अभिवाग जल संस्तान के लिए हम आपके सब्सक्राइब के लिए हमारा इंजनिंग सैज्टी को यहां पर रिपॉस्ट esca on whyi हम बात करें इसमें क्रशक निर्बान वाग तो हम बात करेंगें इसमें इसमें क्या होगा इसमें क्या होगा हैं वाग विद्द आंजिनियरीट्टिटर के लिए दिए यहां पर जो है वो condition दिये गई और हर एक में डिप्लोमा ही यहां पर तो इहां पर किसी भी राजिस्ते कि बात करते हैं अगर हम बात करेंगे तो अब अभי हंता की سिब्लोमा की बात करेंगे तो यहां पर क्या है Best और उसमें भी क्या है दिपलोमा निकल करके आता है अभी जन्स्तान में अभी हंतर्ण में दिपलोमा निकलубा यहाँ पर जब्रने करते हैं तो जुरमें हैं बहुत भूणा निजन्स हमारी निकल करके आता है हिस तरीके से रूसरें इत्र ट्रूमा करने में डिकर जो है वह धिकलोमा यहाँ पर है शुर्ण के प्रिकार होंगे ज़्यादा तर पत जो है वो इस्ता ही पत्र निकल करके आ रहे हैं जिसमें हम बात करेंगे यहाँ पर एक दो डिपार्टमेंट में जिसमें आहस्ता ही पत्र निकल करके आ अगर मैं बात करोंगा इहां पर और यह तो यह यह आएस्थाई पद है नहीं होना चाहिए, यह आस्थाईपन बहुत कम हैं, हम बात करते हैं, एक कंडिशन निकल गे आ रही है, अब यहां पर पदों का विवन जो दिया गया है वहां पर पूरी की पूरी लिस्ट दे दिया गया है तो आप इस लिस्ट के गो थू जा सकते हैं जो भी आपका करते हैं अगर हम देखें तो इसके सारी कंडिशन कर दी गई है तो हमारे जो रूल है उन रूल के अकॉर्डिंग निकल करके आएगी अगर मैं कॉमनली बात करो तो 21 से लेकर के 42 साल देखा गया है और हम बात करेंगे यहां पर जो होगा हमारा फावर ट्रांस्मेशन कर्परेशन के अंदर मिनिमम आयू जो है वह अठारा साल दे दिया गया है उत्तराखंड जल विद्दुद्द के अंदर हम बात करते हैं यहां पर 18 साल दे दिया गया है तो बाकिस सभी में 21 से 42 साल के अंदर होना चाहिए ठीक है 21 से अभियंता कि अगर परेक्षा में समलित होना चाहते हैं तो उनकी आयू सी में का जो निदारन अंतिन्त थी 172023 को अधिवयक्ष हो रहे हैं ऐसे अभियार्तियों को प्रेक्षा में समलित किया जाएगा मतला एक स्पेशल क्लॉस दे दिया गया है कि 2021 में जो कैंसल हुई थी उनके लिए जो आयू की करना होगी वो 1723 के रिकषा कर देख सकते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूच सकते हैं वहां पर मैं आपको ये सारी चीने के लिया कर देता हूं घेक हैं तो हबात करते हैं यहाँ थी इहाँ पर हमें बात करते हैं तो यहां पर राज सरकार जिसके पक्ष में राज सरकार द्वारा पातिजा प्रमाणपत जारी किया गया है बात करते हैं यहां पर करेक्टर क्या होना चाहिए अगर हम बात करते हैं अब्भीयर्ती के मामले में पात्ता प्रमाणपत आवश्चक कुंतु ना तो जारी किया गया हो और यहां पर कंडिशन बोल दी गई है कि जो क्या कंडिशन है वो आपको क्रेक्टर क्या होना चाहिए वैवाव एक से ज़्यादा हस्बेंड वाइफ नहीं होना चाहिए ठीक है एक पुरुष के एक से ज़्यादा वाइफ और हम बात करते हैं एक से ज़्यादा हस्बेंड नहीं होना चाहिए ठीक है तो हम बात करत आपको यहां पर हम बात करते हैं जो भी यहां पर आपकर अप्लोड होने चाहिए इसके रिगार्फुली अप्लोड यहां पर करना है उसके रिगार्डिंग यहां पर एक अंडिशन दिया गया है ठीक है संसोधन करने के लिए आपके कुछ समय के लिए यहां पर खोला जाएगा और उस दौरान आप अपने पॉम में शंसोधन भी कर सकते हैं ठीक है अगर हम बात करते हैं जो पीस रहेगी वह अनरक्षाज के लिए एक सो पचास रहेगी टोटल मिला करके जो टेक्स बगरे मिला कर कह governments रहा है निवाश्रत अनात बच्चों के लिए कोई भी सुल्क og नहीं लिया जाएगा कोई उसल्क नहीं दिया कि लिए के हां पर देने बाले हैं ठीक है अगर हम बात करते हैं अगसां पयर नैकर में क्या होगा यहां पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं यहां पर आग क्या यहां पर क्या होने वाला है तो वह तो थोड़ा सा मैं डिसकुस करना चाहूंगा कि एक्जाम सही होगा गलत मार्ट करते हैं तो आपको देखने को मिल रहे होते हैं जिरके हैं हो थिए गए हैं ठीक है नेक्स में बात करूंगा आपका एक्जामनेशन है पहला एक्जाम जो होगा वो सामान हिंदी का 100 प्रश्णों का पेपर होगा जिसमें पूरांग होंगा सो नंबर और हमाद के दो गंटे की समयाब देगा और अंग्रेजी का प्रश्णों होगा और दो गंटे का यहां समय देगा उसके बाद आपका अभी अंतरण का पेपर होगा जिसमें सिविल इंग, मैकेनिकल, इलेक्रिकल और अग्रिकल्चर के रिस्पेक्टिव 180 कॉश्चन होगे जिनके लिए तो हम बात करते हैं यहां पर हिंदी और इंग्लिश का सफी के लिए सेम रहने वाला है बांकि यहां पर सबसे च्छी बात है टॉपिक वाइज नंबर यहां पर दे दिये गया है किस टॉपिक से कितने मांक्स का आना है तो आप टॉपिक वाइज यहां पर अपनी चीजों को प्रिपेर कर सकते हैं निक्स इंग्लिश के लिए भी इसी तरीके से यहां पर दे दिया गया है कि आपको किस तरीके से करना है अब civil engineering की बात करें तो civil engineering अगर हम बात करते हैं mechanical engineering और electrical engineering का complete paper यहां पर दिया गया है है अगर हम बात करें तो बिल्कुल आप बिल्कुल जो रोशोट से लग जाएगा और चल्दी ही रेक्रूट्मेंट कंप्रीट ही होगा बिल्कुल फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है अपने फॉर्म को जाकर करके फिलप कर दिजेगा उससे पहरे सारी गाइडलाइन की ना थीर ने विए पढ़न गाइडलाइनगा और भास सींदी अपने कच्छाह इंधन च्वानाइट।